हेलो फ्रेंट्स आप देखे हैं टेक्निकल हिंदी गुरुजी फ्रेंट्स अगर आप नीट 2022 मां भी एक्जाम दिये हैं और काउंसिलिंग के बाद MBBS कॉलेज में एडवीसर लेनी की त्यारी में हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छी ख़बर है बहुत अच्छी गुड़नीज आपके लिए है मैंने आपको पहले भी बोला है कि इस साल कुछ 91-92 आपकी सीट्स हैं टूटल और इस साल मैंने पहले भी बोला आपको अभी दो दिन पहले कि एक लाग से जादा MBPS सीट आपकी साल होने वाले हैं और बहुत अच्छी ख़बर भी है एक गवर्मेंट कॉलेज को NMC की द्वारा फिर से एक मानता मिल चुकी है अगर मैं उस कॉलेज की बात करता हूँ तो NMC ने उसको मानता दे दी है जो कि महासमुंद मेडिकल कॉलेज ह में सीट की बात करता हूँ यह कि गवर्मेंट कोलेज है ध्यान रखिया है कि गवर्मेंट कोलेज है इसमें आपको 100 सीट मिली है टोटल जिसकी 15% सीट जो है वो आपकी All India Cota को जाएंगी मतलब 100 सीट में से 15 सीट आपकी All India Cota में जाएंगी 85% सीट जो बसते हैं वो 36 गड़ कि तब तक और भी कॉलेजों के permission NMC की तरफ से मिलेगी ठीक है क्योंकि यह सरकार का भी कहना है कि जादा से जादा MBBS seat लाईगा doctors की जो भारत में इतनी जादा कमी है इतनी जादा problem है उनको जल्दी से जल्दी पूरी कीजिएगा तो बहुत जल्दी भी आपके और भी कॉलेज की permission NMC की तरू मिलने वाली है आप इसी तरह से अपनी preparation में लगते रहेगा ऐसा मत सोची कि अभी इतनी है तो अगली साल कम हो जाएगी कम नहीं होगी बढ़ेंगी ही और ऐसा कोई यर नहीं है जिस साल 10-12,000 seat MBBS की ना बढ़ी PM मोधी जी ने भी अपनी ट्यूटर एंडल पर ट्यूट किया था कि 50% सीट प्राइवेट कॉलेज की गवर्मेंट कॉलेज की फीस के एककॉल होनी चाहिए और NMC NT ने भी नोटिफिकेशन पब्लिक कर दिया है NMC ने सारी guidelines deemed university private institute को दे दी है कि जल्दी सी जल्दी अपने 50% सीट जो है आपकी वो गवर्मेंट कॉलेज की उपक्वल फीस उनकी कीजिएगा तो बहुत अच्छी खबर है मतलब 360 डिग्री आपको सभी तरब से आपको यहां पर अच्छी खबरी देखने को मिल लेए और आपके लिए कहिना कहिए बहुत ज़दा बेनिफिशल होने बाली आपको गवर्मेंट सीट तक college तक पहुचाने के लिए ठीक है